नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका jyotish disha satya ki raah में। मैं हूं आपके साथ आपका एस्ट्रो फ्रेंड। आज का दिन INDORE वालों के नाम है। आज आप हमसे INDORE में मिल सकते हैं, कल भी मुलाकात कर सकते हैं। अपनी सुविधा के अनुसार समय आप जल्दी से सुनिश्चित कर लीजिएगा। मिलकर सरस्वती औरा कवच भी प्राप्त कर सकते हैं अपने बच्चों के लिए। अगर आप पहले बच्चों की कुंडली दिखाए हैं तो उसके लिए आपको 50% डिस्काउंट मिलेगा सरस्वती औरा कवच में। देर मत करिए, कार्यालय के नंबर्स पर अभी कॉल कर सकते हैं। आइए शुरुआत करते हैं आज के jyotish disha का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah।
सर्वप्रथम जानते हैं पहले आज का पंचांग। फाल्गुन माह शुक्ल पक्ष तृतीया तिथि है। चंद्रमा मीन राशि में है। नक्षत्र रहेगा रेवती और योग रहेगा शुक्ल। तदनुसार दिनांक 5 मार्च दिन शनिवार। राहु काल का समय नोट कर लीजिएगा, सुबह 9 से 10:30 और गुलिक काल का समय रहेगा सुबह 6 से 7:30, 7:30। जैसा कि आप सबको विदित है, राहु काल अशुभ और गुलिक काल परम पुनीत और शुभ होता है। गुलिक काल में आप कार्य आरंभ कर सकते हैं। मेष से लेकर मीन तक दिन कैसा व्यतीत होने वाला है, आज का AstroQuiz क्या रहेगा और कल के भाग्यशाली विजेता से बात करने का मौका, आज सब कुछ अभी इसी समय आपके साथ जुड़ेगा। चलिए बढ़ते आगे और अब जानते हैं आज की भविष्यवाणी। मेष राशि, शिक्षा के लिए आपका प्रयास सफल हो रहा है। पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, रुकावट दूर होगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए भारी है आज और व्यापार में भी धन आपका फंसेगा। व्यापारिक नुकसान की संभावना बनती है। आज सरकारी क्षेत्र वालों को वाहन का सुख और प्रमोशन की खुशखबरी मिलेगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है। पत्नी और बच्चों के प्रति जिम्मेदारियों का निर्वहन होगा। लव लाइफ थोड़ा सा भारी पड़ रहा है, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। आज डेट पर जाना कैंसिल करिए। स्वास्थ्य के मामले में किडनी और जुकाम खांसी की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? आज किसी जरूरतमंद को प्रणाम करते हुए हरी सब्जी का दान करना शुभ होगा। और क्या नहीं करना है, दूसरों से उम्मीद नहीं करनी है। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत 57।
वृषभ राशि, पढ़ाई के लिए अवसर अच्छे मिलेंगे, शिक्षा में सुधार होगा, व्यापार आपका अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर में अनुकूलता है, प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत मजबूती दे रहा है। सरकारी क्षेत्र में बाधाएं रहेंगी, गवर्नमेंट सेक्टर कुछ न कुछ परेशानी देगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, पुरानी समस्याओं का हल निकलेगा। लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं हो रहा है, कुछ न कुछ मुश्किल परेशानी आ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में पेट और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए वृषभ वालों को? आज प्रयोग के तौर पर मां दुर्गा को प्रणाम करके घी का एक दीपक अपने घर के मंदिर में जलाइएगा। क्या नहीं करना है? बड़बोलापन नहीं दिखाना है। नीला रंग शुभ है, बावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मिथुन राशि, <clears throat> पढ़ाई में आज मन लगेगा। शिक्षा की स्थिति में हर प्रकार से सकारात्मकता है, शिक्षा बहुत अच्छी है। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय प्रतिकूल रहेगा, बिजनेस में रिस्क लेना भारी पड़ेगा। प्राइवेट सेक्टर अच्छा है, चिंताओं से मुक्ति देगा। प्रमोशन की स्थिति बनेगी, नई नौकरी की संभावना है। सरकारी क्षेत्र में उलझन बढ़ सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर वाले आज सावधान रहें, बॉस के साथ विवाद होगा। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। लव लाइफ आप पर आज अनुकूल है, किसी तरह की समस्या में उलझेंगे नहीं। लव लाइफ को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है, लेकिन स्वास्थ्य के मामले में पेट और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। मिथुन राशि वाले क्या उपाय करें आज? प्रयोग के तौर पर भगवान गणेश को प्रणाम करते हुए लड्डू का प्रसाद चढ़ा दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? जल्दीबाजी में फैसला नहीं लेना है। भूरा रंग शुभ है, उनसठ प्रतिशत का भाग्य है। कर्क राशि, शिक्षा के प्रति आज समस्त दायित्व का निर्वहन करेंगे। शिक्षा आपकी पूर्णता की तरफ है, पढ़ाई एकदम अच्छी चलेगी, किसी तरह की दिक्कत नहीं होगी। व्यापार पर थोड़ा सा अंकुश लगाना होगा, बिजनेस समस्याग्रस्त कर रहा है, परेशानियां बढ़ सकती है। प्राइवेट सेक्टर बहुत अनुकूल है, अवसर बड़े मिलेंगे, उनका लाभ भी होगा। सरकारी क्षेत्र थोड़ा सा तनाव देगा, गवर्नमेंट सेक्टर वालों को सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ बहुत अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ पर थोड़ा सा अंकुश लग रहा है, यहां परिस्थितियां पक्ष में नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में किडनी और बैक की प्रॉब्लम परेशान करने वाली है। क्या उपाय करना चाहिए? आज किसी जरूरतमंद को चने की दाल का दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है? क्रोध में, आवेश में आकर कोई फैसला मत लीजिएगा। शुभ रंग बादामी, भाग्य प्रतिशत 55। सिंह राशि, परेशानियों से बाहर निकलेंगे, शिक्षा के प्रति दायित्व का निर्वहन होगा, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे। व्यापार थोड़ा सा तकलीफ दे रहा है, बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज अनुकूल है।
हर प्रकार की सकारात्मकता है, शुभता मिलेगी। सरकारी क्षेत्र उलझन दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति में सुधार नहीं हो रहा, चिंताएं बढ़ सकती हैं। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पति पत्नी के बीच स्नेह बढ़ेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ की स्थिति में थोड़ा सा सुधार होगा, लेकिन शाम होते होते संभाल लीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो सिंह राशि वालों को आज हड्डियों की दिक्कत हो सकती है, डाइजेशन में प्रॉब्लम हो सकती है और कल वाली बीमारी थोड़ा सा कैरी फॉरवर्ड हो रही है। क्या उपाय करना चाहिए आज? आज भगवान गणेश के समक्ष घी का दीपक प्रज्वलित करिएगा। ओम गंग गणपतये नमः का जाप भी आपके लिए शुभ होगा। क्या नहीं करना है? उधार नहीं देना है। शुभ रंग स्लेटी, भाग्य प्रतिशत 58। कन्या राशि, परिस्थितियां आपके पक्ष में है, शिक्षा पूर्णता की तरफ, पढ़ाई हर प्रकार से शुभ है, व्यापार अच्छा चलेगा, रुके काम बन जाएंगे, परेशानियों से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए भारी पड़ेगा, कुछ चिंताएं बढ़ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर वालों को सजग रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र उलझन दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में चिंताएं बढ़ रही हैं, सोच समझकर फैसला लीजिए। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पत्नी के साथ थोड़ा सा सौहार्द रहेगा और लव लाइफ की स्थिति में भी सुधार होगा, शादी की चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज पेट और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करें? भगवान विष्णु को आज याद करिएगा। ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः, तीन बार जाप करिए। क्या नहीं करना है? बड़बोलापन नहीं दिखाना है। शुभ रंग आपके लिए गुलाबी, भाग्य प्रतिशत इक्यावन। वक्त छोटे से अंतराल का है, देखिए किस शहर में आप हमसे कम मिल सकते हैं। jyotish disha जारी है, जल्दी वापस आते हैं। एक बार फिर से आपका बहुत स्वागत है। देख रहे हैं आप jyotish disha satya ki raah, आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend santosh santoshi. बात अब तुला राशि की। पढ़ाई हर कीमत पे बेहतरीन, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, पार्टनरशिप टिक जाएगी। प्राइवेट सेक्टर भारी पड़ेगा, सोच समझकर फैसला लीजिए, चिंताएं बढ़ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र उलझन देगा, गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ समस्याएं आ रही हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ पर थोड़ा सा अंकुश लगाइएगा, आज अलगाव की उम्मीद है। स्वास्थ्य के मामले में पेट और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? उल्टी हथेली पर गुलाब जल लेकर अपने ऊपर छिड़क लीजिएगा। क्या नहीं करना है? लंबी यात्रा नहीं करनी है। शुभ रंग ग्रे, भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू।
वृश्चिक राशि, समय अच्छा है, पढ़ाई अच्छी चलेगी, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार अनुकूल है, बिजनेस में आई बाधाएं दूर होंगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए थोड़ा सा भारी पड़ेगा, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। सरकारी क्षेत्र बहुत अच्छा है, गवर्नमेंट सेक्टर में सकारात्मकता है। दाम्पत्य जीवन उलझन दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर वाले जो मैरिड लाइफ में हैं उनको थोड़ा ध्यान देना होगा। लव लाइफ की स्थिति में सुधार हो रहा है, मुश्किलों का हल निकलेगा, परेशानियों से बाहर निकलेंगे। स्वास्थ्य के मामले में वृश्चिक राशि वालों को आज जुकाम खांसी की शिकायत हो सकती है, साथ ही साथ डाइजेशन प्रॉब्लम भी रहेगी। प्रयोग क्या करना चाहिए? किसी बुजुर्ग को दवा का दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज अपने राज बताने नहीं है। बादामी रंग शुभ है, साठ प्रतिशत का भाग्य है। धनु राशि, पढ़ाई बहुत अनुकूल है, शिक्षा में हर प्रकार की शुभता है। व्यापार अच्छा चलेगा, रुके काम बन जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर भारी पड़ेगा, सोच समझकर फैसला लीजिए। सरकारी क्षेत्र बहुत अच्छा है, परेशानियों से बाहर निकल रहे हैं। दाम्पत्य जीवन में कुछ दिक्कतें आएंगी, रुकावट हो सकती है। लव लाइफ बहुत अनुकूल, परेशानियों से बाहर निकालेगा, शुभता मिलेगी। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए धनुराशि वालों को? आज ब्लैक कलर पहनना आपके लिए शुभ होगा। क्या नहीं करना है? जल्दीबाजी में फैसला नहीं लेना है। शुभ रंग आपके लिए आज काला है, भाग्य प्रतिशत छाछठ। मकर राशि, परेशानी दूर हो गई, पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी, शिक्षा में लाभ होगा, व्यापार भी शुभ है, पार्टनरशिप टिक जाएगा, रिस्क लेना सकारात्मक है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल नहीं है, चिंताएं बढ़ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र बहुत अच्छा रहेगा, गवर्नमेंट सेक्टर में अनुकूलता मिलेगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ बहुत अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं हो रहा है, यहाँ पर मुश्किलें आएंगी। स्वास्थ्य के मामले में किडनी और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए? आज लाल रंग का रुमाल अपने पास रखिएगा। क्या नहीं करना है? स्त्रियों से उलझना नहीं है। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत इकसठ। कुंभ राशि, 5 मार्च शनिवार, शिक्षा पूर्णता की तरफ, पढ़ाई एकदम अच्छी, व्यापार भी ठीक है आज, जितना चाहे कदम बढ़ा सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज नियंत्रण रखेगा, लंबी यात्रा टालना होगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में सुधार हो रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर बहुत अनुकूल है, अवसर बड़े मिलेंगे। दाम्पत्य जीवन भी सकारात्मक है, बहुत सकारात्मकता के साथ आगे बढ़ेगा। लव लाइफ थोड़ा सा भारी पड़ेगा, अचानक से दिक्कत आ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में पेट और की लीवर की प्रॉब्लम रहेगी। क्या उपाय करना चाहिए? हल्दी और जल उल्टी हथेली पर रखकर किसी पौधे के नीचे डाल दीजिए। क्या नहीं करना है?
बड़बोलापन नहीं दिखाना है। शुभ रंग हरा, भाग्य प्रतिशत पचास। अंतिम राशि मीन। पढ़ाई वाह, आनंदपूर्वक। व्यापार भी अच्छा है। प्राइवेट सेक्टर के लिए दिक्कत है, नौकरी पर आंच आ रही है। सरकारी क्षेत्र अनुकूल रहेगा, मुश्किलों का हल निकलेगा। दाम्पत्य जीवन में कुछ उठापटक होगा, शाम होते होते ठीक हो जाएगा। लव लाइफ पे सुधार है, डेट पे जा सकते हैं, विवाह की चर्चा भी कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज देखा जाए तो बैक की प्रॉब्लम होगी, जुकाम खांसी की शिकायत रहेगी, माइग्रेन से भी संबंधित कुछ चिंताएं बढ़ सकती हैं। प्रयोग क्या करना चाहिए? आज सफेद वस्त्र धारण करिए आप, अगर आपकी राशि मीन है। क्या नहीं करना है? आज बड़बोलापन नहीं दिखाना है, किसी से बढ़ चढ़ करके बात नहीं करना है, थोड़ा सा प्रोफाइल लो रखिए। सफेद रंग शुभ है, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मेष से लेकर मीन तक अब आइए जानते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष ग अक्षर, वृषभ रा, मिथुन हा, कर्क ला, सिंह न अक्षर, कन्या रा, तुला ब अक्षर, वृश्चिक पा, धनु य अक्षर, मकर का, कुंभ ल अक्षर, मीन भ। शुभ भाग्याक्षर सादे चौकोर कागज पर लाल रंग के इंक वाली कलम से लिखकर अपने पास रखना होता है पूरे दिन भर के लिए। अगले दिन का जब आपको भाग्याक्षर प्राप्त होगा तब इसे आप दो भागों में करके कहीं डाल दीजिए। बात करेंगे अब आज के AstroQuiz की। चर्म रोग का कारक ग्रह है, विकल्प है ए शुक्र, बी शनि, सी बुध, डी सूर्य। स्क्रीन पर देखिए, शुक्र, शनि, बुध या सूर्य। त्वचा का रोग, चमड़े का रोग, त्वचा रोग किस ग्रह के कारण होता है? कौन सा ग्रह देखना होता है चर्म रोग के लिए कि उसकी सिचुएशन क्या है, स्थिति क्या है? सही उत्तर आप दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप, टेलीग्राम अपने दो फोटोग्राफ के साथ, छोटे और बड़े के साथ तुरंत करिएगा। जितनी जल्दी करेंगे सेलेक्ट होने की संभावना उतनी प्रबल रहेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब जानते हैं आज की सक्सेस की। कुछ सिक्के सर से तीन बार उल्टा वार कर किसी पौधे के नीचे रख दीजिएगा, सिक्के एक दो रुपए के। अब आज का आयुष्मान भव, जिसका आज शुभ जन्मदिन है, आइए उसके लिए एक दिव्य उपाय बताते हैं। दो लोग को खाना खिलाकर तीन जरूरतमंदों को वस्त्र का दान करना है, उनको जिनका आज 5 मार्च को जन्मदिन है और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है। दो पीपल के पौधे पब्लिक प्लेस पर अपने हाथों से लगा दीजिएगा।
ये तो रहा आज के सभी राशियों का हाल। सारे अंक हमने बताए, सक्सेस की बताया, भाग्याक्षर बताया, हर राशि का उपाय बताया, जिसका जन्मदिन है वो बताया, जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है उसको बताया, प्रश्न किया। लेकिन बाकी है अभी कल पूछे गए प्रश्न के उत्तर को जानना। आइए जानते हैं। कल हमने आपसे प्रश्न किया था, निम्नलिखित में से किस सामग्री में शुक्र नामक ग्रह का अंश होता है, और आपके विकल्प थे ए शहद, बी काले तिल, सी नींबू, डी हल्दी। सही उत्तर है ए शहद। लगभग 60% लोगों ने सही उत्तर दिया है। नींबू भी लोगों ने बताया है। हमको ताजुब होता है कि तुक्का कहां तक जा सकता है। शुक्र मीठा है, शुक्र रसायन है, शुक्र शहद है, शुक्र पुष्पों का रस है, शुक्र पुष्प है और शहद पुष्पों से ही बनता है। चलिए, जिसने भी सही उत्तर दिया है उसको हमारी तरफ से शुभकामनाएं। और अब हम उनसे बात करते हैं। हेलो हेलो, विद्या भट्ट जी बोल रही हैं?
हैं?
विद्या भट्ट जी बोल रही हैं?
हाँ।
श्री राधे संतोष संतोषी बात कर रहा हूं jyotish disha से।
हाँ सर।
कैसी हैं आप विद्या भट्ट जी?
हाँ सर,
आप कैसी हैं?
बस अच्छी हूँ सर, इतनी सुबह सुबह यकीन नहीं हो रहा है।
सुबह शाम रात कभी भी कॉल आ सकती है। भाग्यशाली बनने के लिए कोई आवश्यकता थोड़ी है कि कौन से समय में फोन आएगा।
Thank you, thank you sir.
आज आप भाग्यशाली दर्शिका बन गई विद्या भट्ट जी।
Sir thank you. कब से मैं ट्राई कर रही हूँ इसके लिए।
हाँ, देखा मैंने, आप बहुत लंबे समय से ट्राई कर रही हैं और परमात्मा ने आज आपकी सुन ली। बिल्कुल सुबह सुबह आपके पास कॉल आ गई और आप एकदम शॉक्ड हो गई, कौन बोल रहा है।
सर बहुत शौक, बोल नहीं पा रही हूँ अभी।
<laughs> नहीं, आप एक खूब प्रसन्न रहिए। कहाँ से बात कर रही हैं विद्या जी आप?
हाँ, मैं गुजरात से।
गुजरात में कहाँ रहती हैं?
हाँ, जाम खंभालिया।
खंबालिया डिस्ट्रिक्ट कौन सा पड़ता है ये?
हाँ, देवभूमि द्वारका।
अरे वाह, बहुत बढ़िया, बहुत शुभ है। तो विद्या जी क्या करती हैं आप?
हाँ, मैं अभी तो घर पे ही हूँ, कुछ करती नहीं हूँ।
अच्छा अच्छा
पहले जॉब करती थी, अभी नहीं करती।
अच्छा, बहुत चलिए ठीक है। किसके विषय में जानना चाहेंगी आज आप? पहले तो ये बताइए कि आपको कैसे पता चला कि पैसे पहले बताइए शुक्र का कैसे पता चला शहद में इसका वास होता है?
हाँ, मैं तो अपने विषय में ही जानना चाहती हूँ।
वो सर आपने हमें तो शुक्र के बारे में बोला था ना, वो आप प्रयोग बताते हैं उसमें शहद आता है इसलिए।
हाँ हाँ हाँ, शुक्र के प्रयोग हमने बहुत सारे बताए हैं और दो राय नहीं, इसमें शहद में ही शुक्र का वास होता है।
हाँ।
कई तरह से इसका कनेक्शन होता है, फूलों के रस से बनता है और मीठा होता है, गाढ़ा होता है।
हाँ।
शुक्र और मंगल का भी इसमें अंश वैसे होता है रसायन होने के कारण। चलिए, बहुत आपने बिल्कुल ठीक उत्तर दिया है। उत्तर तो लोग काफ़ी लोगों ने सही दिया था, लेकिन भाग्यशाली तो उसमें से विद्या भट्ट जी हैं। तो पूछें अब अपने बारे में आप।
सर मैं आपसे मिलना भी चाहती हूँ लेकिन यहाँ वो मिलने के लिए कुछ टाइम ही नहीं रहता। वहाँ यहाँ पापा अकेले घर पे मैं उसके साथ रहती हूँ इसलिए।
अच्छा अच्छा अच्छा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। आप जब उचित लगेगा, गाजिया AHMEDABAD तो मैं आता ही रहता हूँ, गुजरात अभी जी
हाँ सर वो मैंने आपको देखा है AHMEDABAD, तो मैं वहाँ तक भी नहीं पहुँच पाती इसीलिए।
कोई बात नहीं है। देखिए, आज ईश्वर ने खुद ही आपके पास, हम हम हमने खुद कॉल कर दिया आपको।
सर अभी भी यकीन नहीं हो रहा है कि आप आपसे बात हो रही है।
अभी आप फोन रख देंगे ना तो आप अपने आप को फिर पिंच करिएगा कि सच में उन्हीं का कॉल आया था क्या। <laughs> बोले अब आप डेट ऑफ बर्थ बताइए विद्या जी।
हाँ सर मैं अभी बोलती हूँ, सब कुछ मैंने लिख कर रखा है।
जी बताएं डेट ऑफ बर्थ अपना।
हाँ हाँ बीस सात।
बीस सात।
हाँ
जी, बीस सात
सेवेंटी नाइन उन्नीस सौ
उन्यासी, सेवेंटी नाइन। जन्म समय बता दीजिए।
नौ चालीस सुबह में।
सुबह का नौ चालीस। कहाँ का जन्म है विद्या जी?
हाँ सर। मतवा।
मतवा।
हाँ।
जी, मतवा गुजरात। पूछें क्या प्रश्न है आपका?
हाँ सर मैं अपने शादीशुदा करना चाहती हूँ अभी तो।
आपका सिंह लग्न है, लग्न में ही आपके शनि राहु बैठे हैं
हाँ सर।
और चंद्रमा मंगल की युति है आपकी कुंडली में। मंगल जहां पर वृषभ राशि के चंद्रमा के साथ रोहिणी नक्षत्र में है, तेईस डिग्री का मंगल है। और शादी आपकी इस वर्ष अब शनिदेव के परिवर्तन के साथ सप्तम में शनि आएंगे, इस वर्ष विवाह की पूर्ण संभावना बन रही है विद्या जी।
सर मेरी शादी हो चुकी है, मेरे दो बच्चे हैं, लेकिन अभी मैं घर पर हूँ। अभी हम लोगों का केस चल रहा है।
यहाँ पे टूटेगा आपका, यहाँ आपका रिश्ता टूट सकता है। और पुनः आपका देखिए शनि राहु जब साथ है सप्तमेश तो तलाक लगभग तय मानकर चलना चाहिए। खींचिए मत, अवस्था देखिए, खींचिए मत। वैवाहिक सुख नहीं तो कभी जीवन में नहीं मिलेगा आपके।
सर मैं तलाक नहीं चाहती हूँ, मेरे दो बच्चे हैं, मैं उसके लिए नहीं करना चाहती हूँ तलाक।
कब से अलग हैं आप?
अभी सर दो साल हो गए।
एक बार बैठ करके बात करिए, सप्तम में आ रहे हैं शनिदेव, क्या पता कुछ कृपा कर दें आपके ऊपर। अपने घर के रहेंगे, कुंभ राशि के ही रहेंगे। कुंडली के हिसाब से संभव नहीं लग रहा है, लेकिन आप प्रयास करिए अपनी तरफ से, कुछ कृपा हो सकती है।
सर उसके बाद तो मैं बिल्कुल अकेली हो जाऊंगी, मैं किसके साथ रहूंगी, क्या करूंगी, कुछ पता नहीं चल रहा है, क्या निर्णय लूं।
बच्चे आपके साथ हैं कि हस्बैंड के साथ हैं?
नहीं, वहाँ हस्बैंड के साथ है, उन लोगों ने ले लिए।
ओहो हो, अच्छा, चलिए खैर परेशान मत होइए।
बच्चे भी बड़े।
आपको एक उपाय बताता हूँ, शनिवार का व्रत कर लीजिएगा
हाँ।
और एक बार शनि राहु की शांति करवा लीजिए। एक बार ना पर्सनल APPOINTMENT लेकर के शनि राहु की शांति करवा लीजिए, जरूर आपको फायदा होगा।
ठीक है। हाँ सर, मैं आ, वैसे भी मैं आपकी मैं कुंडली दिखाने वाली हूँ, क्या मैं फोन से आप आ, कर सकती हूँ?
हाँ हाँ, फ़ोन पर आप ले लीजिएगा। आप, आप nine nine one zero two nine one eight five zero हमारे जो कार्यालय के नंबर है ना,
हाँ हाँ।
उस पर कॉल करके APPOINTMENT ले लीजिएगा विद्या जी, ठीक है?
ठीक है, तो मुझे वहाँ आना नहीं पड़ेगा ना?
अच्छा, नहीं नहीं, आना नहीं पड़ेगा, आना नहीं पड़ेगा, आप ले लीजिए, फिर देखते हैं आपका क्या और संभव हो सकता है। बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, अपना बहुत ख्याल रखिएगा विद्या जी।
सर मुझे बहुत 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 अच्छा लगा, क्या बताऊँ सर।
चलिए, आज आप भाग्यशाली बनी, इससे बढ़कर खुशी क्या हो सकती है।
हाँ ठीक है sir.
Thank you, thank okay, thank you, Shri Radhe.
ठीक है।
तो आप भी बात कर सकते हैं इसी तरह से, अगर आपने सही उत्तर दिया है तो देर मत करिएगा, नंबर आपके सामने चल ही रहा है, किसी भी नंबर पर कॉल कर लीजिए, व्हाट्सएप कर लीजिए और सही उत्तर देकर बन जाइए भाग्यशाली विजेता। मित्रों, आज और कल दो दिन अभी आप हमसे INDORE मिल सकते हैं, इसके बाद PUNE में रहेंगे 7 और 8 और 9 तारीख से लगातार MUMBAI और चौदह पंद्रह, जी हाँ, तेरह चौदह, चौदह पंद्रह नहीं, तेरह चौदह AHMEDABAD. नमस्कार, श्री राधे।